Hello friends, welcome to U P C I S S prime. यह ट्रिपल सी का लेक्चर नंबर थर्टी फोर है और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इंटरनेट प्रोटोकॉल के बारे में कि इंटरनेट protocol क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। और इसके पिछले वीडियो में हमने देखा है कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर क्या होते हैं, I P address क्या है और इनका किस तरीके से यूज होता है। अगर आप लोगों ने पीछे का वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो और उसकी लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल के बारे में कि इंटरनेट protocol क्या है। अगर हम बात कर लें प्रोटोकॉल की, तो जो प्रोटोकॉल है, प्रोटोकॉल एक तरह का सेट ऑफ रूल्स है जो डिजिटल कम्युनिकेशन में यूज किए जाते हैं। प्रोटोकॉल के द्वारा ही यह डिसाइड होता है कि कंप्यूटर नेटवर्क पर डेटा कैसे ट्रांसमिट होगा और कैसे रिसीव होगा। कंप्यूटिंग में प्रोटोकॉल को डिजिटल लैंग्वेज भी कहा जाता है, यानी कि जो हमारा प्रोटोकॉल होता है कंप्यूटिंग में इसको डिजिटल लैंग्वेज भी कहा जाता है। इसके बिना हम इंटरनेट पर एक दूसरे से संवाद नहीं कर सकते। अगर हमारे पास इंटरनेट प्रोटोकॉल नहीं होगा तो हम इसके माध्यम से किसी से भी ना कोई चीज़ बात कर सकते हैं, ना कोई फाइल सेंड कर सकते हैं, ना कोई भी चीज़ हम रिसीव करते हैं। वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है कि इंटरनेट पर एक दूसरे से संवाद नहीं कर सकते, ना ही डेटा को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इंटरनेट पर हमारे द्वारा भेजी गई फाइल अथवा मेल इंटरनेट प्रोटोकॉल के अनुसार ही वर्क करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग इस डिफिनेशन को तो समझ गए होंगे कि इंटरनेट protocol क्या है। अब थोड़ा हम इसका एग्जाम्पल देते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, जब कोई एक बड़ी फैक्ट्री होती है और उस फैक्ट्री में हज़ारों लाखों एम्प्लॉय काम करते हैं, उस फैक्ट्री में हज़ारों लाखों एम्प्लॉय काम करते हैं और हर एम्प्लॉय को अपना अपना काम दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर ए नाम का एक एम्प्लॉय है, ये अपना अलग काम करता है, बी नाम का एम्प्लॉय है, ये अपना अलग काम करता है और सी नाम का एम्प्लॉय है, ये अपना अलग काम करता है। यानी कि उस फैक्ट्री में जिस भी एम्प्लॉय को जो काम दिया जाएगा वही काम एम्प्लॉय करता है। ठीक उसी तरीके से इंटरनेट की दुनिया में भी जब हम कोई भी डेटा किसी भी डिजिटल कम्युनिकेशन के माध्यम से सेंड करते हैं तो वहाँ पर इंटरनेट प्रोटोकॉल काम करता है। जैसे कि जब हम किसी को ईमेल भेजते हैं तो जो ईमेल भेजना का काम होगा ये हमारा अलग प्रोटोकॉल करता है। जब हम किसी से कॉल करते हैं तो वहाँ पर अलग प्रोटोकॉल यूज होता है। जब हम कोई भी डेटा सर्च करते हैं तो वहाँ पर अलग काम होता है। यानी कि इंटरनेट के माध्यम से जब हम कोई भी फाइल या कोई भी डेटा या किसी से हम संवाद करते हैं तो वहाँ पर हमारे प्रोटोकॉल ही यूज होते हैं कि कहाँ पर कौन सा प्रोटोकॉल लगेगा। इसीलिए प्रोटोकॉल को सेट ऑफ रूल कहा गया है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि इंटरनेट protocol क्या है और ये किस तरीके से काम करता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट बताया गया है types of protocol, यानी कि जो प्रोटोकॉल है कितने प्रकार के हैं। तो विभिन्न प्रकार के नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर के बीच में कम्युनिकेशन प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए कई प्रकार के प्रोटोकॉल यूज किए जाते हैं। जैसे कि सबसे पहला एक हमारा है टीसीपी। टीसीपी जो है इसका फुल फॉर्म होता है transmission control protocol. Transmission control protocol digital network communication में सबसे अधिक उपयोग किया जाने वाला प्रोटोकॉल में से एक है और इंटरनेट प्रोटोकॉल का एक हिस्सा है। यानी कि जो हमारा आईपी होता है, जिसको हम इंटरनेट प्रोटोकॉल बोलते हैं और टीसीपी दोनों एक दूसरे से ही कनेक्टेड होते हैं, क्योंकि जब हम इंटरनेट यूज करते हैं और जब हमने इंटरनेट बताया था कि इंटरनेट क्या है, तो इंटरनेट में भी हमारे टीसीपी और आईपी दो प्रोटोकॉल होते हैं जो यूज किए जाते हैं। टीसीपी जो होता है हमारा इंटरनेट प्रोटोकॉल का एक हिस्सा है जिसे tcp /ip के रूप में जाना जाता है। टीसीपी का full form transmission control protocol और आईपी तो इंटरनेट प्रोटोकॉल होता ही है। टीसीपी एक कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है। यह ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा भी जाता है कि कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल कौन सा होता है, तो टीसीपी है। अब कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो हमारा टीसीपी प्रोटोकॉल होता है, जब हम इंटरनेट के माध्यम से कोई भी फाइल या कोई भी डेटा सर्च करते हैं तो बिल्कुल वो जिस तरीके से डेटा हम सर्च करेंगे पूरा का पूरा डेटा हमको मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आधा डाटा हमारे पास आया और आधा डाटा हमारे पास नहीं आएगा। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, जब हम इंटरनेट यूज करते हैं, अगर हम यूट्यूब पर या फिर किसी अदर सोशल मीडिया के माध्यम से कोई भी चीज़ हम सर्च करते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, डेटा हमारे पास पूरा आएगा। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए जब हम यूट्यूब पर कोई वीडियो सर्च करते हैं तो यूट्यूब पर जब हम वीडियो सर्च करते हैं तो उसके बैक एंड में बहुत सारे चीज़ें होती हैं, तब जाके वो वीडियो हमारे पास आता है। उसके बैक एंड में टीसीपी और आईपी दो हमारे प्रोटोकॉल काम करते हैं। जो टीसीपी होता है छोटे छोटे टुकड़ों में डेटा को ले जाता है। जो आईपी होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी, उसको रास्ता बताएगा कि तुम्हें कहाँ पर जाना है। तो मान लीजिए हमने यूट्यूब पर एक वीडियो सर्च किया कंप्यूटर का, तो जो कंप्यूटर है और इसका एक सर्वर अपना अलग होता है। जो यूट्यूब है यूट्यूब का सर्वर अलग होता है, फेसबुक का सर्वर अलग होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम यूट्यूब पर कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो जब वीडियो अपलोड करते हैं तो वहाँ पर हम अपने मोबाइल से वीडियो अगर डिलीट कर देते हैं फिर भी यूट्यूब पर हमारा वीडियो अपलोड रहता है। ऐसा इसलिए होता है कि यूट्यूब का जो सर्वर है वहाँ पर हमारा वीडियो अपलोड है। इसीलिए जब हम यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो उस डेटा को यूट्यूब के सर्वर तक जाना है। तो टीसीपी क्या करेगा, छोटे छोटे टुकड़ों में डेटा को अलग करता है, फिर अलग अलग रूट की सहायता से यूट्यूब के सर्वर तक जाएगा और जो आईपी होता है आईपी उसको रास्ता बताता है और फिर जब उस डेटा का रिजल्ट मिल जाएगा तो अलग अलग रास्तों के माध्यम से, टुकड़ों के माध्यम से डेटा हमारा हमारे पास आ जाता है। और जब तक पूरा डेटा हमारे पास नहीं आएगा तब तक वो चीज़ नहीं ओपन होगी। तो आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं तो वहाँ पर कभी कभी अगर फंस जाता तो बीच में चरखी घूमती रहती है। ऐसा इसलिए होता है कि डेटा हमारा नहीं आ पाता है, लेकिन जब चलेगा तो बिल्कुल वहीं से चलेगा जहां पर रुकेगा। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, जैसे आप लोगों ने टीवी देखा होगा जिसको हम डिश वगैरह से कनेक्ट करते हैं, सैटेलाइट के माध्यम से कोई भी टीवी देखते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, जब डेटा हमारा नहीं आता तो बीच में झिलमिलाहट से उसमें स्क्रीन आ जाती है और वहाँ पर क्या होगा, जैसे कि यहाँ पर कोई सॉन्ग बज रहा है और यहाँ पर डेटा जब हमारा फंस जाएगा तो जब चालू होगा कुछ देर बाद तो बीच में जो भी चीज़ें होंगी वो कट जाएंगी, फिर आगे से चालू हो जाता है। तो वहाँ पर अलग प्रोटोकॉल यूज होता है। इसीलिए टीसीपी की गारंटी होती है कि जो भी हमारा डेटा है जिस तरीके से हम सर्च करेंगे पूरा का पूरा डेटा हमको मिलेगा, उसमें देर हो सकता है लग जाए लेकिन पूरा का पूरा डेटा हमको मिलता है। तो इसीलिए टीसीपी प्रोटोकॉल को कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल कहते हैं। यह मुख्य रूप से अलग अलग नोड्स के बीच डेटा की एंड टू एंड डिलीवरी सुनिश्चित करता है कि हाँ, तुम्हें बिल्कुल सही रास्ते से डेटा पहुंचना है। टीसीपी इंटरनेट प्रोटोकॉल के साथ मिलकर काम करता है। तो यहाँ पर टीसीपी के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। tcp/IP जो होते हैं हमेशा इंटरनेट में ही यूज होते हैं और टीसीपी हमारा कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल होता है। फिर हम बात कर लेते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल की। वैसे तो आप लोगों को इसके बारे में पता ही होगा कि इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है ये नियमों का एक समूह है जिसके द्वारा इंटरनेट पर इंफॉर्मेशन को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक पहुंचाया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो इंटरनेट प्रोटोकॉल वह प्रोटोकॉल है जिसके द्वारा डेटा पैकेट्स की रूटिंग तथा एड्रेसिंग की जाती है ताकि वह डेटा पैकेट्स नेटवर्क में ट्रेवल कर सके, अपने गंतव्य तक पहुंच सके, यानी कि अपने गंतव्य यानी अपने डेस्टिनेशन तक वह डेटा पहुंच सके। तो हमने अभी बताया कि टीसीपी डेटा को छोटे छोटे टुकड़ों में ले जाता है और जो हमारा इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है ये उस डेटा पैकेट्स के रूट निर्धारित करता है कि तुम्हें कहाँ पर जाना है। तो इस तरीके से इंटरनेट में हमारे T C P I P protocol use होते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पर है http. तो जो http है इसका पूरा नाम होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। यह एक प्रोटोकॉल है जिसका उपयोग वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि इंटरनेट में डेटा को एक्सेस करने के लिए किया जाता है। यह प्रोटोकॉल डेटा को plain text, hyper text, audio, video आदि के रूप में ट्रांसफर करता है। यह ftp यानी कि फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल के समान होता है क्योंकि यह फाइलों को एक होस्ट से दूसरे होस्ट में ट्रांसफर करता है और ftp यानी कि फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल भी यहीं पर काम करता है जो हमारा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है और http पोर्ट अस्सी पर काम करता है। ये ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है कि जो हमारा http protocol है ये पोर्ट नंबर अस्सी पर काम करता है। इसके माध्यम से जब हम कोई भी डेटा इंटरनेट पर सर्च करते हैं किसी ब्राउजर पर तो वहाँ पर हमारा http protocol काम होता है जिसके माध्यम से हम plain text, hyper text, audio, video सारी चीज़ें एक दूसरे को ट्रांसफ़र करने में यूज होती हैं। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर protocol क्या है। फिर यहाँ पर दिया H T T P S. H T T P S जो है इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और सिक्योर। यहाँ पर देखो http दिया गया है यानी कि यस नहीं लगा है तो इसका ये फुल फॉर्म है। बस सेम ये भी है H T T P S, लेकिन इसमें जो यस लगा है इसका मतलब सिक्योर होता है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि H T T P S का जो फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, यह http का इनक्रिप्टेड वर्जन है, यानी कि जो हमारा http है उसका ये इनक्रिप्टेड वर्जन है जो हमारा H T T P S होता है, जिसका इस्तेमाल ज़्यादातर ऑनलाइन शॉपिंग और बैंकिंग को सुरक्षा प्रदान करने के लिए किया जाता है।
H T T P S का इस्तेमाल वेबसाइट को सुरक्षित करने के लिए किया जाता है, जिससे कि कोई भी हैकर वेबसाइट को हैक नहीं कर पाता और यूजर का डेटा चोरी नहीं कर पाता। इस प्रोटोकॉल का उपयोग करके हम ब्राउजर से किसी भी वेबसाइट के साथ संचार यानी कि कम्युनिकेशन कर सकते हैं। यह एक सुरक्षित प्रोटोकॉल है जिसमें ब्राउजर तथा वेबसाइट के बीच जितना भी कम्युनिकेशन हो वह इनक्रिप्टेड होता है। और जो हमारा H T T P S होता है या पोर्ट नंबर चार सौ तैंतालीस पर काम करता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप लोग यस का मतलब समझ गए हो, यस का मतलब होता है सिक्योर। जैसे कि गूगल पर आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम कोई भी वेबसाइट सर्च करते हैं तो वहाँ पर वेबसाइट के सबसे शुरू में ही एच टी टी पी या फिर H T T P S लगा होता है। तो जिन भी वेबसाइट में एच टी टी पी ही केवल लगा हो तो वो हमारी सिक्योर वेबसाइट नहीं होती हैं। अगर वहाँ पर हम अपना कोई भी डेटा टाइप करेंगे या कोई भी डेटा डालेंगे तो वहाँ पर चोरी होने का डर बना रहता है, क्योंकि ये हमारा सिक्योर नहीं है। लेकिन किसी किसी में इस तरीके से सबसे शुरू में ही लिखा होता है H T T P S, तो इसका मतलब जिस भी वेबसाइट में यस लगा हो वो हमारी सिक्योर वेबसाइट होती हैं। अगर वहाँ पर हम अपना डेटा डाल देंगे तो वहाँ पर हमारा डेटा चोरी होने का डर नहीं होता है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि H T T P S क्या है। फिर नेक्स्ट हमारा एफ टी पी है, जिसका पूरा नाम फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है। यह एक एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल होता है। इसका उपयोग इंटरनेट पर फाइल ट्रांसफर यानी कि अपलोड और डाउनलोड करने के लिए किया जाता है। फाइल ट्रांसफ़र करने का यह तरीका एच टी टी पी का उपयोग करने से अधिक फास्ट है। F T P port number इक्कीस पर काम करता है। तो एफ टी पी के नाम से ही पता चलता है कि जब हम एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइल ट्रांसफ़र करें या फिर डाउनलोड करें तो वहाँ पर फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। फिर नेक्स्ट है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, जिसको हम शॉर्टकट में पी ओ पी थ्री के नाम से जानते हैं। तो पी ओ पी थ्री यानी कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल यह क्लाइंट सर्वर प्रोटोकॉल है, जिसका कार्य इंटरनेट पर उपलब्ध मेल सर्वर में से मेल को डाउनलोड करना तथा क्लाइंट के मेल सॉफ्टवेयर तक पहुंचाना होता है। जब भी हमें कोई ईमेल आता है तो सबसे पहले वह ईमेल इंटरनेट पर उपलब्ध हमारे ईमेल सर्वर पर पहुंचता है, जिसके बाद P O P three protocol email server के साथ लिंक करके उस ईमेल को डाउनलोड कर लेता है और क्लाइंट के ईमेल सर्वर तक उसे पहुंचा देता है। पी ओ पी थ्री जो होता है टी सी पी पोर्ट नंबर एक सौ दस पर ईमेल मैसेज को ट्रांसफ़र करता है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि जो पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल है ये ईमेल के लिए यूज होते हैं, यानी कि उनको डाउनलोड करने में काम करते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, जिसको शॉर्टकट में हम एस एम टी पी कहते हैं। यानी कि जो हमारा एस एम टी पी होता है इसका फुल फॉर्म है simple mail transfer protocol. Simple mail transfer protocol का उपयोग मेल को सेंड करने के लिए किया जाता है। जब हम इंटरनेट के माध्यम से कोई भी ईमेल सेंड करते हैं, किसी को भेजते हैं, तो वहाँ पर हमारा S M T P protocol use होता है। और S M T P protocol port number हमारा पच्चीस पर काम करता है। जो पोर्ट नंबर पच्चीस है S M T P protocol उस पर काम करता है। ये भी ट्रिपल सी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट है udp. तो जब हमने टीसीपी पढ़ाया था, जो टीसीपी होता है वो डेटा को सही बिल्कुल सुरक्षित लाता है, लेकिन udp की कोई गारंटी नहीं है कि तुम्हारा डेटा सही से आएगा या नहीं आएगा। और इसका फुल फॉर्म होता है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, यानी कि जो udp है इसका full form user datagram protocol होता है। udp एक कनेक्शन फ्री प्रोटोकॉल है, क्योंकि इसकी कोई भी गारंटी नहीं है कि जो डेटा हमने सर्च किया है वो डेटा हमारा सही आएगा या नहीं आएगा, इसलिए इसको कनेक्शन फ्री प्रोटोकॉल कहते हैं। और ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि कनेक्शन फ्री प्रोटोकॉल कौन से हैं, तो udp हमारा कनेक्शन फ्री प्रोटोकॉल है। udp यह देखने के लिए चेक नहीं करता है कि भेजे गए सेगमेंट एक डेस्टिनेशन गंतव्य द्वारा रिसीव किए गए थे या नहीं। तो यहाँ पर आप लोग यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल के बारे में भी समझ गए होंगे। फिर यहाँ पर नेक्स्ट है ppp. ppp जो होता है इसका फुल फॉर्म है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, यानी कि पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल एक data link layer communication protocol है जिसका उपयोग दो नोड्स के बीच सीधा संबंध स्थापित करने के लिए किया जाता है। टेलनेट जो होता है, टेलनेट का पूरा नाम टर्मिनल नेटवर्क है। ये ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है टेलनेट का फुल फॉर्म। तो टेलनेट का फुल फॉर्म टर्मिनल नेटवर्क होता है, जो लोकल कंप्यूटर को अन्य कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करने में मदद करता है। टेलनेट क्लाइंट सर्वर सिद्धांत यानी कि क्लाइंट सर्वर प्रिंसिपल पर काम करता है। इस प्रोटोकॉल का उपयोग ज़्यादातर क्लाइंट प्रोग्राम और रिमोट कंप्यूटर के द्वारा किया जाता है और टेलनेट पोर्ट नंबर तेईस पर काम करता है। यह भी ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि इंटरनेट protocol क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं और किस प्रोटोकॉल का क्या काम होता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट हमारा है मोड्स ऑफ कनेक्टिंग इंटरनेट, यानी कि जो इंटरनेट होता है इंटरनेट को हम किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये सिंपल है, आप लोग इसको आराम से पढ़ सकते हो। यानी कि जो इंटरनेट है इंटरनेट को हम हॉटस्पॉट की सहायता से कनेक्ट कर सकते हैं, वाईफाई की सहायता से कनेक्ट कर सकते हैं, लाइन केबल के माध्यम से, ब्रॉडबैंड कनेक्शन और यूएसबी के माध्यम से इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हैं। जो आप लोग आजकल दैनिक जीवन में यूज करते हो वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी बताई गई हैं कि इंटरनेट एक्सेस टेक्निक जो होता है विभिन्न प्रकार से हम कर सकते हैं। WiFi, hotspot, line cable, broadband, U S B, इन तरीकों से हम इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पर हॉटस्पॉट के बारे में बताया गया है कि हॉटस्पॉट के माध्यम से हम इंटरनेट कनेक्ट कैसे करते हैं, वाईफाई के माध्यम से हम कैसे इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो वाईफाई है इसका फुल फॉर्म वायरलेस फाइडेलिटी होता है। ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है वाईफाई का फुल फॉर्म तो वायरलेस फाइडेलिटी होता है। इसके बारे में भी आप लोग जानते होंगे। यानी कि यहाँ पर जो इंटरनेट को हम किस तरीके से एक्सेस करते हैं, कैसे कनेक्ट करते हैं, वही चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। जैसे वाईफाई हो गया, लाइन केबल हो गया, ब्रॉडबैंड कनेक्शन, ये भी आप लोग समझते हैं। यूएसबी के माध्यम से अगर इंटरनेट हमको कनेक्ट करना हो तो हम कैसे कनेक्ट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को पता होंगी क्योंकि प्रैक्टिकल है, आप लोग इनको आराम से पढ़ सकते हो। फिर नेक्स्ट हमारा यहाँ पर बताया गया है identify and use of I P, MAC और ई एम आई क्या है, यानी कि जो I P है, I P address क्या होता है, मैक एड्रेस क्या है और E M E I numbers क्या होते हैं। तो यहाँ पर जो I P address है तो आप लोगों को तो पता ही होगा कि वह डिवाइस है जो इंटरनेट से कनेक्ट होती हैं, यानी कि जिन डिवाइसों को हम इंटरनेट के माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं वो सभी क्या हैं, उन सभी का अपना I P address होता है। और जो मैक एड्रेस होते हैं ये हमारे हार्डवेयर के लिए होते हैं, जैसे कि हमारा प्रिंटर हो गया, प्रिंटर हो गया, हमारा स्पीकर हो गया, यानी कि ये उन सभी का मैक एड्रेस होता है। और जो E M E I number होता है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारा मोबाइल फ़ोन होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन का भी E M E I number होता है, जिसके माध्यम से मोबाइल को भी एक्सेस कर सकते हैं। तो ई एम ई नंबर ये मोबाइल के लिए होता है और वही चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि I P address क्या है जिसको हमने पढ़ाया, मैक एड्रेस क्या है और E M E I number क्या होते हैं। तो यहाँ पर I P address जो है, I P address internet और लोकल नेटवर्क में डिवाइस की पहचान के लिए एक यूनिक एड्रेस होता है। I P address की फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होती है। I P address की मदद से किसी नेटवर्क पर दो डिवाइस के बीच कम्युनिकेशन के लिए इंफॉर्मेशन सेंड और रिसीव की जाती हैं। इंटरनेट को अलग अलग कंप्यूटर और वेबसाइट की पहचान के लिए I P address की ज़रूरत होती है। यानी कि अगर हमें किसी भी वेबसाइट के पास जाना हो तो उसके एड्रेस, जिसको हम I P address के नाम से या फिर यू आर एल के नाम से जानते हैं, वहाँ तक हम जाते हैं। और एग्जाम्पल में यही चीज़ बताई गई है, जब आप अपने ब्राउजर में W W W dot U P C I S S prime dot com website का यू आर एल लिखते हैं तो उस पेज को लोड करने का अनुरोध डी एन एस सर्वर को भेजा जाता है, जो इसके रिलेटेड I P address को सर्च करने के लिए U P C I S S dot com के होस्ट नेम को देखता है। यहाँ पर जो U P C I S S prime dot com दिया गया है, ये नेम देखेगा क्योंकि ये इस वेबसाइट का एड्रेस है और वहाँ तक पहुँच जाएगा। इसी तरीके से हर डिवाइस का, हर वेबसाइट का अपना अपना अलग I P address होता है। तो यहाँ पर I P address भी समझ गए होंगे। माइक एड्रेस के बारे में बताया गया है, तो माइक एड्रेस जो है, माइक एड्रेस हमारा हार्डवेयर के लिए होता है। तो यहाँ पर बताया गया माइक एड्रेस, यानी कि माइक का पूरा नाम मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है। इसे फिजिकल एड्रेस और हार्डवेयर एड्रेस के नाम से भी जाना जाता है। अगर ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए फिजिकल एड्रेस या हार्डवेयर एड्रेस के नाम से किसको हम जानते हैं, तो हमारा होगा माइक एड्रेस। यानी कि जो माइक एड्रेस है इसको हम फिजिकल एड्रेस या हार्डवेयर एड्रेस के नाम से जानते हैं। ये सभी इलेक्ट्रॉनिक एंड नेटवर्किंग डिवाइस के लिए यूनिक एंड परमानेंट एड्रेस होता है। यानी कि जो हमारे हार्डवेयर या इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्किंग डिवाइस होते हैं उनके लिए यह हमारा यूनिक एंड परमानेंट एड्रेस है। माइक एड्रेस एक ऐसा नंबर होता है जिसके द्वारा आपके कंप्यूटर में लगे नेटवर्क एडाप्टर को पहचाना जा सकता है। माइक किसी भी device, computer, printer, router and phone के हार्डवेयर का आइडेंटिफाई नंबर होता है। यह एक मैक एड्रेस, एक मैक एड्रेस में दो करेक्टर के छह जोड़ी अंक सिक्स पेयर पॉइंट्स होते हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है, ये हमारे दो जोड़ी अंक होंगे और टोटल यहाँ पर सिक्स पेयर में होते हैं, यानी कि इसमें सिक्स होते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से होते हैं। और यहाँ पर बताया गया हर पेयर को कॉलन के माध्यम से अलग किया जाता है, यानी कि डिवाइड किया जाता है। फिर यहाँ पर बताया गया ट्रेडिशनल मैक एड्रेस में बारह डिजिट सिक्स बाइट या अड़तालीस बिट्स हेक्साडेसिमल नंबर्स का होता है। यह आमतौर पर निम्नलिखित तीन फॉर्मेट में लिखे जाते हैं। जो हमारे मैक एड्रेस होते हैं इनको हम तीन फॉर्मेट में कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग जानते हैं, यानी कि जो ट्रेडिशनल मैक एड्रेस होते हैं वो बारह डिजिट के होते हैं या फिर उसमें सिक्स बाइट्स या फिर अड़तालीस बिट्स हेक्साडेसिमल नंबर का मैक एड्रेस होता है। तो यहाँ पर मैक एड्रेस भी समझ गए होंगे। मैक एड्रेस हमारा कंप्यूटर, प्रिंटर, राउटर या फ़ोन हो, इन सभी के लिए होता है। लेकिन I P address जो इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं उनके लिए होता है। E M E I number जो होता है ये हमारा मोबाइल फ़ोन के लिए होता है। और यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है ई एम ई आई, जिसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी। यह एक पंद्रह या सत्रह अंकों का कोड होता है। जो हमारा E M E I number है इसमें पंद्रह या सत्रह अंक होते हैं जो मोबाइल फ़ोन की पहचान के लिए कंपनी द्वारा फर्मवेयर में स्टोर कर दिया जाता है। यानी कि जब मोबाइल फ़ोन बनाया जाता है वहाँ पर ही मोबाइल फ़ोन को बनाते टाइम ही ई एम आई नंबर उसमें स्टोर किया जाता है। किसी भी फ़ोन का ई एम आई उस फ़ोन की लोकेशन को बताता है कि यह फ़ोन प्रेजेंट टाइम में कहाँ पर है। अधिकांश मोबाइल फ़ोन में E M E I code को देखने के लिए इस नंबर का यूज करते हैं। अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में E M E I number देखना चाहते हैं तो इस नंबर को डायल करें, आपका ई एम आई नंबर आ जाएगा। या फिर E M I code mobile battery के नीचे भी लिखा होता है। जो मोबाइल में बैटरी होती है उसके नीचे E M E I number लिखा होता है। यदि किसी पर्सन का फ़ोन गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है तो उसके लिए हम चीयर यानी कि सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर को कॉल करके ई एम आई के अनुसार मोबाइल को ब्लैक लिस्ट करा सकते हैं। ब्लैक लिस्ट हो जाने के बाद ज़्यादातर मोबाइल बेकार हो जाते हैं, चाहे उसका सिम कार्ड ही क्यों ना चेंज कर दिया जाए। मोबाइल खरीदने के तुरंत बाद E M E I code को एक सुरक्षित स्थान पर लिख कर रखना चाहिए ताकि मोबाइल सर्च करने या चोरी करने की स्थिति में उसे ब्लॉक कराया जा सके, ताकि कोई उसका यूज ना कर सके। तो यहाँ पर आप लोग E M E I number समझ गए होंगे कि क्या होता है, मोबाइल के लिए होता है। अगर मोबाइल हमारा खो जाए तो उसको ब्लॉक करने के लिए हम E M E I number या उस या फिर उस नंबर के माध्यम से हम पता भी कर सकते हैं कि प्रेजेंट टाइम में मोबाइल कहाँ पर है। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि ई एम आई नंबर क्या है, माइक क्या होते हैं, I P क्या होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि I P address क्या है, E M E I number क्या होते हैं, माइक एड्रेस क्या है। तो इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं और अगले वीडियो में हम जानेंगे पॉपुलर वेब ब्राउजर के बारे में कि वेब ब्राउजर क्या होते हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, माइक्रोसॉफ्ट एज क्या होते हैं। तो इस टॉपिक को हम अगले वीडियो में देखेंगे और इस वीडियो में यहीं तक। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for this watching video.